ओम सायराम, मेरे प्यारे बच्चे, अपने अंदर होते परिवर्तन में हमेशा विश्वास रखो, ये परिवर्तन हर पल हो रहा है, उन दिनों में भी जब तुम्हें इसका आभास नहीं होता है मेरा अशिर्वाद है कि तुम्हारा हर दिन बिना किसी मन मुटाव या टकराव की गुजरे, हमेशा शान्ती पूर्ण जीवन जीओ और मुस्कुराते रहो हाला कि तकराव होना तुम्हारे दैनिक जीवन का हिस्सा है, परन्तु उससे छुटकारा पाया जा सकता है अपनी मानसिक शान्तिक होने के बज़ाए, क्यों ना शुरू से ही तकराव से बचा जाए, थोड़ी जागरुकता और सयम से तुम्हारे जीवन में हो रहे, तकराव के कारणों में कहीं न कहीं तुम्हारी ही भूल होती है क्योंकि सामने वाले तो तकराएंगे ही, पर ये जान के तुम क्यों उलजना चाहोगे जब भी तकराव हो, तो खुद से ये पूछो कि मैंने ऐसा क्या कहे या कर दिया कि ये तकराव हुआ है जब खुद की भूल का एहसास होगा, तो हल भी आसानी से निकल आएगा परन्तु अगर तुम ये मान लेते हो, कि सिर्फ सामने वाले की ही भूल है, तो तकराव की गुथी कभी नहीं सुलजेगी जब तुम ऐसा मानोगे कि अपनी ही भूल है, तभी इस तकराव का अन्त होगा और दूसरा कोई उपाय नहीं है, अन्य सभी उपाय उलजहाने वाले हैं तकराव से जितना बचोगे, उतना मन शान्त और पवित्र रहेगा अपने मन को पवित्र रखोगे, तो तुम्हें मेरी उपस्थिती महसूस होगी और मेरी उपस्थिती से ही तुम्हें ये ज्ञान होगा कि तुम वास्तव में कौन हो तब तुम बाहरी और आंतरिक शान्ती प्राप्त कर पाओगे तुम्हारे लिए सब शुब है और सब शुब ही होगा अपने साई के लिए एक बार फिर मुस्कुरा दो तुम्हारी हर एक मुस्कान मुझे बेहत पसंद है जैसाए राव